आज हम एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट कर रहे हैं इस चैनल के ऊपर। हम इसमें इनसाइट के मैगजीन्स के साथ डील करेंगे, मंथली मैगजीन्स। नवंबर से हम इसको स्टार्ट करेंगे और इसको कैरी ऑन करेंगे। हर महीने की जो मैगजीन है उसके ऊपर यहाँ पे लेक्चर बनाया जाएगा। तो ये नवंबर मंथ की मैगजीन है। थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ इसके बारे में कि जो इनसाइट की मैगजीन है उसमें एक खासियत है इस मैगजीन की कि इसमें जो है जितने भी करंट अफेयर्स होते हैं उनको जो सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग क्लासीफाइड किया जाता है। और like general studies one, general studies two, G S one, G S two, G S three, G S four में इसको क्लासीफाइड करते हुए टॉपिक्स को रखा जाता है। तो थोड़ा साइंटिफिक मैनर है। इस तरह से क्लासीफिकेशन से आपको वन सब्जेक्ट से रिलेटेड लाइक जी एस वन से रिलेटेड सभी टॉपिक्स एक जगह मिल जाते हैं। तो जब आप रिवीजन वगैरह के लिए जाते हो, मेंस आंसर राइटिंग वगैरह के लिए जाते हो तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है ये। तो इससे हम मैगजीन से डील करेंगे। इसमें जो हमारा पहला जो फर्स्ट हमारा स्टार्टिंग जहाँ से होगी, तो जैसा इसमें टेबल कंटेंट दिखाया गया है उसी वे में चलेंगे। हम पहले जी एस वन से डील करेंगे और जी एस वन में भी फिर सब क्लासीफिकेशन किया हुआ है। जो मेंस का सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग इसको क्लासीफाइड किया हुआ है, सारे टॉपिक्स के नेम दिए हुए हैं और उनसे रिलेटेड करंट अफेयर्स यहाँ पे दिखाए गए हैं, तो उनके साथ हम डील करेंगे। Then after that G S two आ जाएगा हमारा, फिर हम जी एस टू के साथ डील करेंगे और फिर जी एस टू के बाद हम रिलेटेड जी एस थ्री आ जाएगा। एंड जी एस थ्री के बाद इसके अंदर जी एस फोर के ऊपर एक टॉपिक है, वो पर्टिकुलर हम डील कर लेंगे। फिर कुछ फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स होते हैं उसके साथ हम डील कर लेंगे। तो इस तरीके से हम मंथली मैगजीन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसमें जब हम स्टार्टिंग करने के लिए जा रहे हैं तो जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो जी एस वन से हम स्टार्टिंग करेंगे तो इसमें जो पहला टॉपिक है वो है इंडियन कल्चर। और इस टॉपिक के अंदर हम कवर करेंगे जो salient aspect of art forms हैं, लिटरेचर है, आर्किटेक्चर है ऑफ एंशिएंट मॉडर्न टाइम्स, इस टॉपिक का नेम है। इससे रिलेटेड जो भी न्यूज़ रही है नवंबर के मंथ में वो इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर मेंशन की गई है। तो जो पहली न्यूज़ इसके अंदर आती है वो आती है कि डिमांड की गई है एक्चुअली में पंजाब पुलिस की तरफ से कि आप गुरु नानक की जी की जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको वर्ल्ड पेडेस्ट्रियन डे घोषित कर दीजिए। तो इसमें कंटेक्स्ट क्या रहा है एक्चुअली में, तो कंटेक्स्ट यही रहा है कि गुरु नानक देव जी जो थे वो पेडेस्ट्रियन थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल किया और इंटर कंटिनेंटल ट्रैवल भी उन्होंने किया, काफ़ी जगह वो गए, नॉर्थ से साउथ में, ईस्ट वेस्ट, काफ़ी दूर दूर तक वो गए और बहुत सारी जो और कल्चरल साइट्स होती है, रिलीजियस साइट्स होती हैं, उनको उन्होंने विजिट किया। तो उस सिग्निफिकेंस के तौर पे उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको जो जिस दिन उनका बर्थ एनिवर्सरी जो होती है उस दिन को वर्ल्ड पेडेस्ट्रियन डे के लिए बनाने के लिए डिमांड की है पंजाब पुलिस ने। तो एक्चुअली में पाँच सौ बावनवीं जो बर्थ एनिवर्सरी है यहाँ से इसे सेलिब्रेट करने, इसको सेलिब्रेट किया गया है रिसेंटली उन्नीस नवंबर को, ठीक है। और ये प्रपोजल जो भेजा गया है union ministry of road transport and highways को भेजा गया है। तो why is Guru Nanak Dev consider the world most notable revered pedestrian, क्यों बोला जाता है? तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले जैसे बताया कि फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर ये थे, है ना, उस टाइम पे हुआ करते थे। और उस टाइम पे जो ट्रैवलिंग के मीन्स थे वो लाइक बोट्स होते थे, एनिमल्स होते थे, लाइक हॉर्सेज होते थे, कैमल्स होते थे, बुलॉक्स होते थे, कार्ट्स, बुलॉक कार्ट्स होते थे। बट गुरु नानक देव ने इन सबको छोड़ के जो भाई मर्दाना उनके साथ उनके कंपेनियन थे जिन्होंने उनके साथ ट्रैवल किया, उनके साथ उन्होंने ऑन फुट, एक्चुअली में ऑन फुट जर्नियाँ की है, यात्रा यात्राएँ की है, जर्नीज की है। तो इस वजह से इसको बेसिकली इस सिग्निफिकेंट के तौर पर वर्ल्ड पेडेस्ट्रियन डे बनाने के लिए डिमांड की जा रही है पंजाब पुलिस के द्वारा, ठीक है। कौन कौन सी जगह थी जहाँ पे विजिट किया गुरु नानक देव में, यदि हमको देखना हो तो हमें, तो मक्का टू हरिद्वार, मक्का से हरिद्वार तक वो गए, ठीक है। और सिलहेट से लेके माउंट कैलाश तक उन्होंने ट्रेवल किया और बहुत सारी साइट्स उन्होंने विजिट की जो कि Hindu, Muslim, Hindu sorry Islam, Buddhism, Jainism से रिलेटेड जितनी भी साइट्स थी वो विजिट की, ठीक है। और इनकी जो यात्राएं थी इनको स्पेसिफिकली बोला जाता था, कभी ये वर्ड आ सकता है फिल्म्स के अंदर, तो उदासिस, उदासिस इनको बोला जाता था, उदासिस इनको, इनकी जो यात्राएं थी इनको बोला जाता था, ठीक है। बाद में जहाँ पे भी वो गए वहाँ पे उनकी कमेमोरेशन में कमेमोरेट करने के लिए उनको, है ना, कमेमोरेट उनको करने के लिए वहाँ पे गुरुद्वारा बनाए गए हैं, ठीक है। और जो उनके ट्रेवल्स थे बाद में डॉक्यूमेंटेड किए गए, उनको, उनको बोला जाता है जन्म, जन्म साखिस, जन्म साखिस बोला जाता है उनको, ओके। और जो ये इनकी जो साइट्स है जहाँ पे उन्होंने ट्रैवल किया वो नाइन नेशंस के अंदर मतलब जोग्राफिकल डिविजन्स में है, like India, Pakistan, Iran, Iraq, Chile, Bangladesh, Saudi Arabia, Sri Lanka, Afghanistan, ठीक है। उसके बाद सिग्निफिकेंस क्या हो सकता है जो प्रपोजल आया है उसका, तो देखो इसे राइट, राइट टू वॉक को प्रमोशन मिल सकता है काफ़ी हद तक, ठीक है। और जो पेडेस्ट्रियन कम्युनिटी काफ़ी सेफ गार्डिंग के इशू से रिलेट रिगार्डिंग भी इसमें मतलब कि डेवलपमेंट हो सकते हैं और ये एस डी जी के डेवलपमेंट गोल के लिए भी कंट्रीब्यूट कर सकता है। और इसके थ्रू क्या होगा कि ये राइट टू वॉक के थ्रू हेल्थ वेल्थ भी इंश्योर हो पाएगी, एक प्रमोशन मिलेगा, जैसे ईट गुड ईट हेल्दी और इस तरीके के जो कैंपेन चल रहे हैं उसी तरीके से इस तरीके का सिम्बोलाइज फॉर्म में ये भी किया जाना लोगों को प्रमोट करेगा, लोगों को इंकरेज करेगा पैदल चलने के लिए, पेडेस्ट्रियन बनने के लिए, और जो कि आपके बहुत ज़्यादा हार्ट डिजीज वगैरह जो कि जिससे कि इंडिया बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है अभी, वो उसमें भी काफ़ी बड़ा सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर सकता है। तो अभी काफ़ी स्कीम्स वैसे भी चल रही है, जैसे आप लोगों को पता हो तो रुको करके एक स्कीम है वो अभी चल, चा, चालू है, अभी वो चल रही है रुको जो स्कीम आपकी, ठीक है। उसके अलावा यदि बात की जाए रुको स्कीम के अलावा, जैसे हेल्दी इंडिया, ईट इंडिया और बहुत सारी बहुत सारी खेलो इंडिया, बहुत सारी कैंपेन्स, बहुत सारी ये चल रही है, उसी तरीके से ये भी एक काफ़ी बड़ा वाइटल सिग्निफिकेंस प्ले कर सकता है। अब इसी कंटेक्स्ट में हम गुरु नानक जी जो थे उनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। गुरु नानक जी का जो जन्म हुआ वो तलवंडी नियर लाहौर हुआ, ठीक है। और उन्होंने जो, जो प्रोपोगेट किया, उन्होंने जिस चीज़ को आगे लेके गए अपने टीचिंग्स के अंदर, उन्होंने there is only one God का कंसेप्शन वो लेके आए, ठीक है। देयर वन गॉड का जिसे भी वाह गुरु बोला, वाही गुरु बोला उन्होंने, उसका वो कंसेप्ट लेके आए। उन्होंने डिनाउंस किया कास्ट सिस्टम को और सबको बताया कि मतलब कि इक्वलिटी होनी चाहिए रिगार्डनेस एंड कास्ट जेंडर, सबको उन्होंने डिनाउंस किया, उन सबको उन्होंने इन सभी फैक्टर्स को उन्होंने डिनाउंस कर दिया। और जो वाही गुरु जो गॉड का उनका कंसेप्शन है उसका मतलब होता है कि एक ऐसी एंटिटी जो कि शेपलेस है, टाइमलेस है, ऑमनीप्रेजेंट है, इनविजिबल है, तो ये वाही गुरु का मतलब होता है। और उन्होंने ही other names of God in Sikh faith, जो और दूसरे नेम होते हैं सिख फेथ में गॉड के, वो होते हैं अकाल पुरख, ओके, एंड निरंकार। गुरु ग्रंथ जो साहिब है द हॉलिएस्ट बुक होती है सिखों की, जिसमें 497 पोइटिक हाइम्स हैं, वो गुरु नानक देव के द्वारा कंपोज की गई है। तो गुरु ग्रंथ साहिब का जो कंपोजिशन है गुरु नानक देव द्वारा किया गया है। वाही गुरु की संकल्पना उन्होंने दी है। उसके बाद उनका जन्म तलवंडी या लाहौर हुआ है। उन्होंने ओनली वन गॉड का कंसेप्ट वो लेके आए थे। उन्होंने डिनाउंस किया हर तरीके के कास्ट सिस्टम वगैरह को और डिस्क्रिमिनेशन वगैरह को। एक इंस्टा क्यूरियस फैक्ट यहाँ पे निकल के आता है कि रिसेंट अभी न्यूज़ रही थी करतारपुर कोई साहब साहिब कॉरिडोर के बारे में, वो पूरी तरह से लिंक है। पाँच सौ पचासवीं बर्थ एनिवर्सरी जो गुरु नानक देव की थी उसके ऊपर उसको इनॉग्रेट किया गया था, इनॉग्रेशन किया गया था। अभी कोविड की वजह से मे भी उसके ऊपर अभी जाना बंद था काफ़ी टाइम से, वो दोबारा से रीओपन हो रहा है, कुछ इस तरीके की न्यूज़ें थी। ठीक है, तो दिस इज़ ऑल अबाउट जो पहला हमारा टॉपिक है उसके अंदर जो पहली हमारी न्यूज़ है जिसमें गुरु नानक देव की बर्थ प्लेस को एज ए पेडेस्ट्रियन डे घोषित करने के लिए बोला गया है, उसके ऊपर सब कुछ था ये। अब जो सेकंड हमारा सेकंड न्यूज़ नवंबर मंथ की, ठीक है, इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर जो आती है वो आती है बारह फुट का आदि शंकराचार्य का केदारनाथ के अंदर अनवील किया जा रहा है एक स्टैचू, उससे रिलेटेड खबर है। तो बेसिकली ये जो स्टैचू है बारह फुट का है, केदारनाथ के अंदर अनवील किया जाएगा। कौन थे आदि शंकराचार्य, ठीक है, क्या उनका सिग्निफिकेंस था, हिस्टोरिकल क्या उनका सिग्निफिकेंट रहा है, उसको हम अब देखते हैं। उन्होंने थर्टी टू की एज में समाधि ले ली है नाइन्थ सेंचुरी के अंदर। तो नाइन्थ सेंचुरी के अंदर आदि गुरु शंकराचार्य थे, <clears throat> इस चीज़ को हमको ध्यान रखना है। और फिफ्टीन टू सिक्सटीन सेंचुरी में गुरु जो अभी हमने देखा नानक, गुरु नानक जी थे, ठीक है। तो शंकराचार्य के बारे में बात करना चाहे तो कलाड़ी विलेज, कलाड़ी विलेज जो है पेरियार रिवर के किनारे केरला में इनका जन्म हुआ, ठीक है। वो जो थे गोविंदाचार्य के डिसाइपल थे और उन्होंने अद्वैत वेदांता, अद्वैत वेदांता की फिलोसॉफी को प्रोपोगेट किया, इसकी संकल्पना उन्होंने दी। जो इसमें चैलेंज थे, मतलब इसमें चैलेंज किया गया जो भी prevailing philosophical traditions including Buddhism और जैनिज्म को उन्होंने उस टाइम पे जो चीज़ें चल रही थी फिलोसॉफिकल जो भी ट्रेडिशंस बुद्धिज्म जैनिज्म उस टाइम पे फ्लरिश हो रहे थे, उन सबको चैलेंज किया उन्होंने अद्वैत वेदांतवाद की की संकल्पना के साथ, ठीक है। <clears throat> Sorry, he is also to have establish the ritual practice of Badri and Kedardham. Badri Kedardham की रिचुअल प्रैक्टिस भी उन्होंने स्टार्ट की। तो this is all about Adi Shankaracharya. तो उसको उनका अनवील करने जा रहे हैं हम स्टैचू, इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। केदारनाथ के अंदर बारह फुट का स्टैचू एक है, ओके। उनके यदि लिटरेरी वर्क की हम बात करेंगे, ठीक है, तो लिटरेरी जो उनका वर्क रहा उसमें काफ़ी सिग्निफिकेंस उनके वर्क रहे हैं। जैसे उन्होंने कमेंट्रीज लिखी हैं, ठीक है, वन वन सिक्स वर्क्स बताए जाते हैं उनके, as author of one one six को उन्होंने वर्क्स को उन्होंने पूरी तरह से ऑथर थे वो एक तरीके से। और इसमें जो सेलिब्रेटेड कमेंट्रीज जो रही, जिसे कमेंट्रीज को भाष्य बोलते हैं, ठीक है, बहुत सारी सेलिब्रेटेड कमेंट कमेंट्रीज थी किसके ऊपर, दस उपनिषद के ऊपर, ब्रह्मसूत्रा एंड गीताज के ऊपर, ठीक है। एंड पोइटिक वर्क जो उनके थे, इसमें आ सकता है आपका, इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है कि ये वर्क किसके थे, ऑप्शन डाले जा सकते हैं। तो एक तो जो है विवेका शुद्धमानी, विवेका शुद्धमानी, मीन मनीषा पंचकम एंड सौंदर्य लहरी, सौंदर्य लहरी। तो विवेका शुद्धमानी, मनीषा पंच पंचकम एंड सौंदर्य लहरी, ये इनकी पूरी तरह से रचनाएं रही हैं जिनको कि हम पोइटिक वर्क्स इनका बोल सकते हैं, ठीक है। <clears throat> उसके बाद उनको जो कंपोज टेक्स्ट थे like Shankara Smriti, Shankara Smriti which speaks to establish social supremacy of Namboothiri Brahmins. तो ये भी ऑल्सो ही ऑल्सो कंपोज। तो ये कभी आ जाए कि शंकरा स्मृति किसने लिखी है, तो आदि गुरु जो शंकराचार्य रहे, ठीक है, आदि शंकराचार्य रहे, उन्होंने ही शंकरा स्मृति को लिखा है, जिसके अंदर उन्होंने सोशल सुप्रीमेसी की बात की है, इसकी नम्भू नम्बूतरी ब्राह्मण्स की। अब अद्वैत, जो अद्वैतवाद की फिलोसॉफी है, जो संकल्पना है, उसका मतलब क्या है, उसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो जो अद्वैत वेदांता आर्टिकुलेट करता है philosophical position of a radical non dualism की बातें करता है ये, ठीक है, रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म की बातें करता है Advaita Vedanta. A revisionary world view which is derive from the ancient Upanishad text. Upanishad जो टेक्स्ट थी एंशिएंट, उनसे ये विजन निकल के आया है और रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म की बात करता है, इसको बोलते हैं अद्वैत वेदांता, ठीक है। तो Advaita Vedanta radical non realism, non dualism की बात ये करता है। According to Advaita Advaita Vedanta, Upanishad reveals a fundamental principle of non duality terms Brahman. मतलब नॉन ड्यूअलिटी का मतलब है रेडिकल नॉन ड्यूअलिटी, मतलब कि एक है, ड्यूअलिटी नहीं है, यहाँ पे कोई ड्यूअलिटी नहीं है। और वो प्रिंसिपल नॉन ड्यूअलिटी को जो उन्होंने टर्म दिया है इसके अंदर, अद्वैत वेदांता के अंदर, वो ब्राह्मण दिया है। और वही है which is reality of all things, Brahman is the reality of all things. Advaita Vedanta जो संकल्पना देता है जिस चीज़ की, वो है Brahman is the reality of everything, nothing is dual here, non duality theorem, okay. और Brahman is everything, reality of all things is Brahman, ठीक है। तो नॉन ड्यूअलिज्म की थ्योरी है रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म, अद्वैत वेदांता जो है रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म को बताता है। Advaita understand Brahman as transcending individuality and empirical plurality, मतलब सब कुछ जो है, चाहे ट्रांसकेंडिंग इंडिविजुअलिटी की बात कर दो, चाहे इंपेरिकल प्लुरलिटी की प्लुरलिटी की बात कर दो, सब कुछ है वो ब्राह्मण है, everything is Brahman, reality of all things is Brahman, ठीक है। आगे बोलते हैं कि Atma is pure and non intentional consciousness, Atma is pure and non intentional consciousness. Fundamental trust जो अद्वैत वेदांतवाद ने दिया है, बोला है कि आत्मा इज़ प्योर और नॉन इंटेंशनल कॉन्शियसनेस, मतलब कोई इंटेंशनल कॉन्शियसनेस नहीं है आत्मा, और पूरी तरह से प्योर है। It is one without a second non dual infinite existence numerically identical with Brahman. तो सब कुछ ब्राह्मण है, केवल एक चीज़ है वो है ब्राह्मण। सब चीज़ें एक हैं, कोई ड्यूअलिज्म नहीं है, नॉन ड्यूअलिज्म है, इनफाइनाइट एग्जिस्टेंस है इस चीज़ का, कोई सेकंड चीज़ नहीं है केवल ब्राह्मण के अलावा। तो ये अद्वैत वेदांता बताता है आपको। तो एक वर्ड में बोला जाए तो अद्वैत वेदांता रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म की बात करता है, और वो रेडिकल नॉन ड्यूअलिज्म और कुछ नहीं, ब्राह्मण है। That is the reality of all things actually. आगे हम शंकराचार्य के बारे में देखते हैं तो शंकराचार्य कंटेस्टेड लीगेसी, जो शंकराचार्य की कॉन्टेस्टेड लीगेसी रही है, तो उन्होंने ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या इसके ऊपर बात की है, ठीक है। और जीवो ब्रह्मावि नाप्रहा, नाप्रहा तो इस तरीके की बात की है। इनका मतलब होता है Brahma, Brahman is alone real, this world is an illusion and the jiva is non different from Brahman. तो जीवा जो है, आत्मा जो है, वो भी ब्राह्मण से डिफरेंट नहीं है, ब्राह्मण ही एवरीथिंग है, Brahman alone is real in this world. तो इसमें हमने अद्वैत वेदांता के बारे में भी यहाँ पे हमने बात कर ली है, ओके। उसके बाद यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती नहीं है। उसके बाद प्रीलिम्स के लिए क्या यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्वेश्चन बन सकते हैं, तो अबाउट आदि शंकराचार्य के बारे में पूछा जा सकता है कुछ भी, ठीक है। उनके जो वर्क्स रहे उनके बारे में पूछ सकते हैं, उनकी फिलोसॉफी जो अद्वैत वेदांता क्या बोलता है उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। What is Advaita Vedanta, different schools of philosophy like Dvaita, Advaita and जितने भी रामानंद, रामानुजाचार्य सब जो भी लेके आए, निम्बार्काचार्य वगैरह, उन सभी फिलोसॉफीज की यहाँ पे बातें हो सकती है। मेंस के लिए जो क्वेश्चन बनता है, discuss about the legacy of the Adi Shankaracharya, Adi Shankaracharya की लेगेसी के बारे में बताइए, ये क्वेश्चन बन सकता है थोड़ा सा। अभी हमारी जो तीसरी न्यूज इसके अंदर हो जाती है वो आती है करतारपुर कॉरिडोर के बारे में, जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बोला भी था।
थोड़े टाइम पहले कि करतारपुर कॉरिडोर का इनॉग्रेशन वगैरह किया गया। तो करतारपुर साहिब जो कॉरिडोर है वो एक तरीके से बीस मंथ के बाद खोले जाने की कुछ बात चल रही है, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से कोरोना वायरस की वजह से क्लोज है। पाकिस्तान मतलब इस टाइम पे खोलने की कुछ बातें इसमें चल रही है। और गुरु नानक देव से रिलेटेड ये है ही, नवंबर नाइनटीन को इसको इनॉग्रेट किया गया था और उसको नवंबर नाइनटीन को गुरु पर्व और प्रकाश पर्व के नाम से भी जाना जाता है, है ना। तो ये है। उसके बाद करतारपुर कॉरिडोर एग्रीमेंट जो था, तो करतारपुर कॉरिडोर एग्रीमेंट कुछ नहीं था। करतारपुर कॉरिडोर एग्रीमेंट बोलता है कि वीजा फ्री ट्रैवल होना है, पाकिस्तान के अंदर आप जाओगे वहाँ पे उसके थ्रू, और कौन कौन ट्रैवल कर सकता है, तो Indian pilgrims of all faith person और Indian origin can use the corridor. तो इंडियन ओरिजिन के जो लोग हैं, इंडियन ओरिजिन पर्सन है, और जो सारी किसी भी फेथ के हो सकते हैं, वो ट्रैवल कर सकते हैं। पिलग्रिम्स को valid passport, only valid passport उनके पास है तो that is sufficient to travel, कोई वीजा वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं है। और जो ओ सी आई कार्ड होल्डर्स है, ठीक है, पर्सन टू इंडियन ओरिजिन को ओ सी आई कार्ड होल्डर लेके जाना है और with their passport of their country. And corridor is open from dawn to dusk, सुबह से शाम तक ये खुला हुआ होता है। और मॉर्निंग में यदि कोई जाता है तो इवनिंग में उसको वापस लौटना होता है, क्योंकि एक दिन सेम दिन का ये होता है। तो ये देख-, देखो करतारपुर पाकिस्तान के अंदर और गुरदासपुर इंडिया के अंदर कनेक्ट कर रहा है, रावी रिवर के ऊपर से ब्रिज जा रहा है और 6.5 किलोमीटर की लेंथ इस ब्रिज की है और ये गुरदासपुर, गुरदासपुर कॉरिडोर बन जाता है। इस तरीके का इसका सिग्निफिकेंस है। तो करतारपुर कॉरिडोर जो है इसे रोड टू पीस बोला जाता है, ठीक है, विद डेरा। और इसमें क्या कनेक्टिविटी है तो बता दिया गया है, गुरदासपुर इंडिया के अंदर उसको करतारपुर से कनेक्ट किया गया है, जो करतारपुर विद डेरा बाबा नानक श्रीन, श्रीन वहाँ पे है, ठीक है। और गुरदासपुर तो बस यही है, रवि रिवर के किनारे पे 120 kilometre north west of Lahore है। और गुरु नानक देव ने यहाँ पे अपने अट्ठारह साल व्यतीत किए थे, उनकी जो डेथ हुई थी फिफ्टीन थर्टी नाइन में हुई थी। और बस यही है। यहाँ पे क्या होता था, एलिफेंट ग्रास बहुत बड़ी बड़ी हो जाती है, उस वजह से विजिबल्स नहीं आ पाते हैं उस पर्टिकुलर जगह के, इंडिया के अंदर से यदि हम देखते हैं तो उस वजह से उस घास को काट दिया जाता है बार बार। तो यहाँ पे भी हमारे यहाँ पे, अ, लगाए गए हैं काफ़ी चीज़, मतलब कि यहाँ पे बाइनोकुलर्स लगाए गए हैं, उनके थ्रू भी हम यहाँ से डायरेक्टली इस, इस जगह को देख सकते हैं। आपके इसके इंस्टा फैक्ट्स के बारे में हम यदि बात करते हैं तो इसमें यही बताया गया है कि अभी जो पहले आया था वर्ल्ड पेडेस्ट्रियन डे को मनाने के लिए, मतलब रिकमेंडेशन मांगी है एक तरीके से, और मिनिस्ट्री ऑफ जो ट्रांसपोर्ट है उसको भेजा गया है इसके ऊपर। About the corridor agreement, Guru Nanak वगैरह इन सब के बारे में सिग्निफिकेंस ऑफ कॉरिडोर की बात हो सकती है कि करतारपुर कॉरिडोर की सिग्निफिकेंस एक्चुअल में क्या है। तो उसके बाद हम जो, अ, चौथे नंबर की न्यूज़ है उस पर आ जाते हैं। तो जो देखो हम जो पहला टॉपिक जिसके साथ हम डील कर रहे हैं एक्चुअली में, वो जो फर्स्ट टॉपिक है उसके अंदर कितनी न्यूज़ है पूरी यदि देखी जाए तो देख सकते हो आपकी जो फर्स्ट टॉपिक है जी एस वन के अंदर जिसके साथ हम डील कर रहे हैं उसके अंदर सात पूरे सब टॉपिक्स बनते हैं। तो उसमें से हम जो फोर्थ नंबर का टॉपिक है what is Puri heritage corridor जो आठवें नंबर पे आता है उसके ऊपर हम आ चुके हैं अभी रिसेंटली। ओके, तो हम इसके साथ डील करते हैं। तो ये है आपका जो टॉपिक एट नंबर का है, आठवें पेज पे जो है फोर्थ नंबर का जो टॉपिक है उसके साथ डील करते हैं। ये फर्स्ट लेक्चर है तो हो सकता है इसको हम थोड़ा स्मॉल रखेंगे, बट आफ्टर सम टाइम बड़े थोड़े लेक्चर स्टार्ट होंगे जिसमें हम एक बार में एक पूरा टॉपिक कवर करेंगे, एंटायरली वन टॉपिक हम एक बार में कवर करेंगे। उसके जितने भी सब टॉपिक्स हैं हो सकता है कुछ ज़्यादा भी हम कवर कर लें। ये इनिशियल है तो इसमें हम ये लास्ट है जो फोर्थ नंबर का जो न्यूज़ है वो लास्ट है, चौथे नंबर की जो न्यूज़ है वो लास्ट है। उसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर से थोड़ी लंबी वीडियो बनाना स्टार्ट करेंगे। तो पूरी हेरिटेज जो कॉरिडोर है उसके बारे में बात चल रही है अभी।
जैसे आपको पता है कि रिसेंटली मतलब कि पुरी हेरिटेज कॉरिडोर जो है उसको आठ सौ करोड़ रुपए को खर्च करके, क्योंकि काफ़ी सारे हेरिटेज कॉरिडोर अभी बनाए जा रहे हैं और एट हंड्रेड करोड़ रुपीज़ को खर्च करके यहाँ पे भी पूरी हेरिटेज कॉरिडोर बनाया गया है। तो what is the Puri heritage corridor की बात की जाए तो, तो देखो ये है structure planning of Jagannath temple, structure planning of Jagannath temple यहाँ पे है। तो ये कंसीप्ट जो था, ये आइडिया 2016 में कंसीप्ट किया गया था और प्रोजेक्ट का एम था टू ट्रांसफर पूरा के पूरा जो पूरी टाउन है उसको इंटरनेशनल प्लेस ऑफ हेरिटेज के अंदर कन्वर्ट करना ही इसका पर्पस था इस कॉरिडोर को बनाने का। इसमें 22 different project will be executed in a phase manner किए जाएंगे। 2016 में कंसीव किया गया था, इसकी अवधारणा आई थी, इसको करना है। उसके बाद fund have been allocated under the state government augmentation of basic, तो एक अबाधा करके स्कीम है, ठीक है, उसके अंदर इसमें फंड का अलोकेशन किया गया है। और प्रोजेक्ट का जो इंक्लूड करता है वो redevelopment of Puri lake and Musa river revival plan इसके अंदर आता है। तो इसके थ्रू हम पुरी जगन्नाथ टेम्पल के बारे में कुछ देख लेते हैं कि पुरी जगन्नाथ जो टेम्पल है वो क्या है। तो ध्यान रखना कि इसमें जो हमको करना है वो रीडेवलपमेंट इस प्रोजेक्ट के अंदर जो इंक्लूड होता है वो redevelopment of Puri lake and Musa river का रिवाइवल प्लान इसके अंदर आता है। अब थोड़ा जगन्नाथ टेम्पल के बारे में हम देख लेते हैं। तो ये वेस्टफेनाइट, वेस्टफिट जो फेथ है, वेस्टफेनाइट जो फेथ है उसका टेम्पल है, जगन्नाथ जो टेम्पल है। आपको आपको पता है कि हमारे पास जो नॉर्थ में हमारे पास बद्रीनाथ, केदारनाथ, उत्तराखंड के अंदर बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री सब चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ पे हमारा जगन्नाथपुरी, यहाँ पे द्वारकाधीश और यहाँ पे रामेश्वरम आ जाता है। तो ये चार हॉली जो साइट्स हैं, धाम बोले जाते हैं, काफ़ी अच्छे से सब लोगों को इनके बारे में पता है। तो यहाँ पे हम जगन्नाथपुरी की भी बात करें तो ये वेस्टर्नाइट मतलब कि है टेम्पल जो है और डेडिकेटेड टू जगन्नाथ है। A form of the Shri Krishna in Puri in Odisha. The temple is believed to construct in the, अभी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्वेल्थ सेंचुरी में इसका कंस्ट्रक्शन किया गया। बताते हैं कि जो किंग थे अंतावरम, ठीक है, ये चौघंडा, चौघंडा सॉरी ये छो गंगा डायनेस्टी, गंगा देवा, छोड़ा Ganga Deva of eastern Ganga dynasty. तो हमको पता होता है कि जल्दी जल्दी इंपॉर्टेंट चीज़ है गंगा डायनेस्टी। तो गंगा डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उन्होंने इसको बनाया। Jagannath Puri temple is called Yamanika Tirtha, इसको यमनिका तीर्था बोला जाता है, ठीक है। और इसको व्हाइट पगोडा भी बोला जाता है। It's a part of the Char Dham privilege जो बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम। तो हमको पता है कि बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी जो मैंने बता दिया उसी का एक पार्ट होता है। यहाँ पे रथ यात्रा बहुत ज़्यादा फेमस है। अब इसका जो इंस्टा क्यूरियस फैक्ट जो आता है वो यही आता है कि जगन्नाथ की जो मूर्ति यहाँ पे बनाई गई है वो वुड की होती है और उसको हर बारह साल के अंदर रिप्लेस किया जाता है। इसमें क्या हो सकता है, प्रीलिम्स से रिलेटेड जो फैक्ट्स हो सकते हैं वो, तो पूरी पुरी का जगन्नाथ टेम्पल के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन, नागरा स्टाइल का वो बना हुआ है तो उसमें नागरा स्टाइल के बारे में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और पुरी की रथ यात्रा के बारे में, पूरी हेरिटेज कॉरिडोर, और इसमें जो मेंस का क्वेश्चन बन सकता है बोल सकता है जिसका the significance of Puri heritage corridor project. तो ये हमारा आज की लास्ट न्यूज़ थी। अभी थोड़ा लेक्चर हम छोटा रखेंगे, अगले टाइम से हम लेक्चर्स को थोड़ा बड़ा बनाना स्टार्ट करेंगे। Thank you.